prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा के सम्राट नगर में आतंक फैलाने वाला नाजिश चढ़ा पुलिस के हत्थे और पुलिस ने एक देसी कट्टा भी बरामद किया। जिस तरह से हमने आज दोपहर में आपको खबर दिखाई थी, उस खबर का असर हुआ और मुम्ब्रा पुलिस ने शाम के वक्त नाजिश को पकड़ लिया। एक देसी कट्टा भी पुलिस इसके पास से बरामद की है। कई दिनों से सम्राट नगर में नाजिश आतंक फैला रहा था। चार से पाँच दिन पहले मारपीट की हथियार से वार भी किया और कल रात में भी एक उदय नामक युवक पर इसने हथियार से उसके चेहरे पर हमला कर दिया था। नाजिश मुम्ब्रा के सम्राट नगर आइकॉन अस्पताल के पास एक इमारत की टेरिस पर अपने साथियों के साथ बैठा करता था। गिरफ्त में आने के बाद पुलिस ने नाजिश से पूछताछ की तो हथियार टेरिस पे छिपाने की बात नाजिश ने कबूल की। पुलिस की एक टीम सम्राट नगर के उस इमारत की टेरिस पर पहुंची और तलाशी के दौरान एक देसी कट्टा बरामद किया। नाजिश लगातार मामूली बातों पर हथियारों से वार करता था और पुलिस को भी चुनौती देता था, अपशब्द भी कहा करता था, मगर अब नाजिश को मुम्ब्रा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और एक देसी कट्टा भी बरामद किया है। पूछताछ नाजिश से जारी है क्योंकि उसके कुछ साथियों के नाम भी सामने आ रहे हैं जिनके पास हथियार होने की बात सामने आ रही है। नाजिश के पास पहले भी तलवार बरामद हुई थी और इस मामले में वो जेल भी जा चुका था। इसी तरह से मुम्ब्रा की मार्केट में नाजिश ने एक महिला दुकानदार पर करीब एक साल पहले तेजाब फेंक दिया था। इस मामले में भी नाजिश जेल जा चुका है और अब एक बार फिर कल उदय नाम के युवक पर इसने हमला किया था और आज मुम्ब्रा पुलिस ने इसे गिरफ्तार किया और देसी कट्टा भी बरामद किया है और इससे पूछताछ जारी है। विभिन्न धाराओं में मुम्ब्रा पुलिस ने नाजिश पर मामला दर्ज किया है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.